भाई साहब, अगर आप फोन खरीदने की सोच रहे हो तो दिसंबर के अंदर बहुत सारे तगड़े फोन लॉन्च हो रहे हैं, तो इनके लिए आपको जरूर से वेट करना चाहिए क्योंकि बहुत तगड़े फोन दिसंबर मंथ के अंदर लॉन्च होने जा रहे हैं। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का एक्साइटिंग वीडियो। देखिए दोस्तों, नवंबर का महीना तो यहाँ पे बिल्कुल ठंडा ठंडा ही गया। जी हाँ, इस महीने के अंदर उतने ज्यादा फोन्स लॉन्च नहीं हुए, पर दिसंबर के अंदर बहुत सारे एक्साइटिंग फोन आपके लिए स्पेशली लॉन्च होने वाले हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं बजट सेगमेंट के अंदर कौन से फोन आने वाले हैं बीस हजार से लेकर पच्चीस हजार रुपीस के रेंज के अंदर। सबसे पहला फोन यहां पे आता है दोस्तों Poco के तरफ से, Poco X6 Neo और Poco X6 Pro। देखिए बेसिकली ये Redmi का रीब्रांडेड वर्जन ही होने वाला है जो इंडिया के अंदर Poco X6 Neo और X6 Pro के नाम से आने वाला है। 6.7 इंच की फ्लैट डिस्प्ले आपको X6 Neo में मिलेगी और कर्व डिस्प्ले आपको X6 Pro में मिलेगी। Snapdragon 7s Gen 2 के साथ 64 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा मेन, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और 5100 mAh की ह्यूज बैटरी आपको यहाँ पे Poco X6 Neo और Poco X6 Pro के अंदर मिलने वाली है। और हाँ दोस्तों, 120 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी आपको Poco X6 Neo और Pro model के अंदर मिलने वाला है। इस फोन के लिए आपको जरूर से वेट करना चाहिए। दूसरे नंबर पे यहां पे आती है दोस्तों Redmi के तरफ से आने वाली Redmi K70 series. जी हां, इस सीरीज के अंदर भी आपको एक्साइटिंग स्पेसिफिकेशन मिलने वाले और ये सेम सीरीज Poco की तरफ से भी लॉन्च की जाएंगी Poco F6 नाम से। जी हां, रीब्रांड करके ही Poco ये सीरीज सेम लॉन्च करेगा। इसके अंदर 6.7 इंच की फ्लैट एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी, 120 हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश है, Snapdragon 8 Gen 2 processor आएगा। Poco F6 में साइड से Dimensity 8300 आएगा, 200 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप, 90 वाट की फास्ट चार्जिंग आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो इस फोन का भी आपको दिसंबर मंथ के अंदर वेट करना चाहिए। ये फोन नॉर्मली दिसंबर के मिड में इंडिया के अंदर लॉन्च हो जाएगा, तो इसके लिए भी आपको वेट करना चाहिए। नेक्स्ट फोन यहाँ पे आ रहा है दोस्तों Honor की तरफ से। हाल फिलहाल में ही Honor ने हमारे इंडिया के अंदर कमबैक किया है Honor 90 फोन के साथ। अब यहाँ पे उसी का extended version Honor 100 series Honor India के अंदर लॉन्च करने जा रहा है। इसके अंदर हमें 6.78 इंच की कर्व OLED display मिलेगी, स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 प्रोसेसर मिलेगा जो कि लेटेस्ट है, अप टू 16 जीबी तक रैम, 512 जीबी तक रोम मेमोरी आपको Honor 100 सीरीज के अंदर मिल जाएगी और ये 30,000 से लेकर 35,000 रुपीस के अंदर आपको फोन मिल जाएगा। तो इसका भी आपको वेट करना चाहिए अगर आप एक Honor का फोन खरीदना चाहते हो। नेक्स्ट फोन यहाँ पे आता है दोस्तों Oppo की तरफ से, Oppo Reno 11 और Oppo Reno 11 Pro। जी हाँ, ये दो मॉडल यहाँ पे Oppo की तरफ से 11 सीरीज के अंदर लॉन्च किए जाने वाले हैं। इसके अंदर 6.7 इंच का फुल एचडी कर्व डिस्प्ले मिलेगा, Dimensity 8200 या फिर Snapdragon 8 प्लस Gen 1 के साथ ये फोन आने वाला है। 4800 mAh की बैटरी, 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रेयर कैमरा और ये फोन यहां पे दिसंबर के फर्स्ट वीक में ही लॉन्च होने के सबसे ज्यादा चांसेस है। तो इस फोन के लिए भी आपको यहां पे वेट करना चाहिए। अगला फोन सबसे एक्साइटिंग फोन है दोस्तों OnePlus के तरफ से, OnePlus के चाहने वालों के लिए OnePlus 12 सीरीज लॉन्च होने जा रही है और ये फोन चाइना के अंदर 4 दिसंबर को लॉन्च होने जा रहा है और प्रोबेबिलिटी है कि एक हफ्ते के अंदर ये फोन इंडिया के अंदर भी लॉन्च हो जाए। OnePlus 12 के अंदर आपको 6.82 इंच की 2K 120 hertz की OLED display मिलेगी। स्नैपड्रैगन 8 Gen 3 के साथ ये फोन आने वाला है। 24 जीबी की रैम, 1 टेराबाइट की रोम, 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप, 5400 mAh की बैटरी, IP64 rating, 100 watt की वायर चार्जिंग और 50 वॉट की वायरलेस चार्जिंग आपको OnePlus 12 सीरीज के अंदर देखने को मिलने वाली है। तो OnePlus के चाहने वालों, आपके लिए OnePlus 12 आ रहा है। भाई मुझे पता है iQOO के बहुत सारे लोग चाहने वाले हैं और iQOO 12 सीरीज इंडिया के अंदर 12/12/2023 को लॉन्च होने वाली है। iQOO 12 के अंदर आपको 6.7 इंच की 1.5 के एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी, 50 मेगापिक्सल का आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा रेयर में, स्नैपड्रैगन 8 Gen 3 प्रोसेसर जो कि लेटेस्ट है, 24 GB RAM, 1 terabyte storage, 5000 mAh की बैटरी, 120 वाट की फास्ट चार्जिंग, इतने सारे फीचर्स के साथ iQOO 12 सीरीज 12 दिसंबर को हमारे इंडिया के अंदर लॉन्च हो रही है, तो इसके लिए भी आपको जरूर से वेट करना चाहिए। अगला फोन यहां पे Realme की तरफ से आ रहा है, Realme GT5 Pro। Realme GT5 नवंबर के अंदर लॉन्च हो गया था, अब यहां पे उसी का successor version Realme GT5 Pro December के अंदर हमारे इंडिया में लॉन्च होने जा रहा है। इसके अंदर 6.78 इंच का 1.5 के OLED display, Snapdragon 8 Gen 3 processor, 24 GB RAM, 1 terabyte of storage, 5400 mAh की बैटरी, 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप, इतने सारे फीचर्स के साथ Realme GT5 Pro आने वाला है। इसके लिए अगर आप Realme के fan हो तो जरूर से वेट करना बनता है। अगला फोन यहां पे Vivo की तरफ से आने वाला है, Vivo X100 सीरीज। जी हाँ, Vivo X100 और Vivo X100 Pro, ये दो मॉडल इस सीरीज के अंदर Vivo की तरफ से लॉन्च किए जाने वाले। और आपको तो ये तो पता ही है कि Vivo के फोन कैमरा के लिए स्पेशली जाने जाते हैं, तो कैमरा सेंट्रिक Vivo फोन अगर आप खरीदना चाहते हो तो Vivo X100 सीरीज के लिए आपको जरूर से रुकना चाहिए। इसके अंदर हमें 6.78 इंच का 2K OLED display, 120 इसकी रिफ्रेश रेट के साथ डायमेंसिटी 9300 प्रोसेसर, 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप, 5400 mAh की बैटरी, 100 वाट की वायर चार्जिंग, 50 वाट की वायरलेस चार्जिंग के साथ Vivo X100 सीरीज यहां पे लॉन्च होने वाली है। तो ये एक्साइटिंग फोन दोस्तों दिसंबर के अंदर हमारे इंडिया में लॉन्च होने जा रहे हैं। अगर आप नया फोन लेने की प्लान कर रहे हो न्यू ईयर के मौके पर तो आपको इन फोन का वेट जरूर से करना चाहिए। बाकी आपके इन फोन के रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो नीचे मुझे कमेंट में जरूर पूछे, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूं। चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम।